तो औल राइड ही गाइज आप सब को डाउनलोग में प्राज़ मोती है टेलीकरम में wowrak अगर आपके लिंक नहीं खुलती लिंक अगर नहीं खुलती में जाना यहां से एप खुलें लीकरम ठीक है और यह मेरा गरूपैस जिसमें मैंने सारी PSD डाल रखिया और इसमें आप देख सकते हैं 1400 से से भी जादा मेंबर्स हैं यहां पर साड़े 1400 हो गए हैं ठीक है यहां आपको सबसे पहले जब आपकी एप खुलेगी तो यह सर्च बाहर दिख रहा होगा तो इस पर क्लिक करना है आपने और यहां मेरा नाम लिखना है ठीक है जब आप नाम लिख देंगे तो सबसे उपर मेरा चैनल आ जाएगा आप उसे क्लिक करेंगे तो जॉइन का और यहां नीचे ऑप्शन आएगा यहां ब्रोड़कास जहां लिखा है और आप फिर जॉइन कर सकते हैं सो स्टार्ट करते हैं हम टुटोरियल में यह ज़ जैली फिश क्लोव की और आपने जैसे पहले देख लिया है मेरी वीडियो जो अभी मैंने थोटी जएर पहले डाली थी उसमें आप ग्रूप जोइन करने के इस्यूस जो भी होते हैं आपको सॉट आउट हो जाएंगा आप इसली सॉट आउट कर सकते हैं और यहां मैं लौन हो जहां यह अले जैली फिश है को जैली फिश दो पार्ट में रखी थी मैंने सब से पहला पार आउटर मोंस्ट पार्ट जो ग्लोव क्रिएट कर रहा है और उसके पीछे तैंटिकल से और यहां पर मैंने एंदर जो लैंस पॉट कर कर रखा है अब देख सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कि आई इस vraag is in जिए इस आगशाफ से वह जारे देस और विदoup प्रौिडिमियस है और फटेश में परूब्लम नहीं हाएगी हैं हो तो यह भी महाँ बहुत सिंपल टेक्निक से समझाऊंगा आपको कि आप कैसे अचीव कर सकते हैं so exit करते हैं full screen mode को और यहां सबसे पहले अपने template को बिल्कुल size करते हैं command 0 से और फिर यहां से start करते हैं इसे अपने dragging panel को लाके और color fx जैसे मैं use करता हूँ अपनी color grading के लिए तो आप भी use कर सकते हैं बहुत अच्छा टूल है ठीक है so सबसे पहले यहां आप देख सकते हैं यह मैंने create कर रखिया अपनी image है just import कर रखिया उसके बाद मैंने यहां dodge and burn नहीं कर रहा है simple like यह वाला टूल आप लेंगे ठीक है डार्क है ना इसमें अब जहां आपको डार्क करना हो आप वहां कर सकते हैं जैसे white hair थोड़ा से दिख रहा है तो इसको मैं जस्ट यहां से करूँगा simple तो यह white remove हो जाएगा तो यहां white remove होगा और जैसे यहां dark lighten है तो जैसे यह black part है अब मैं इसे यहां से color sample ना करके यहीं से just इतना करूँगा तो आप वो देख सकते हैं आप dark part सारे हट जाएंगे यहां से अब और मुझे जहां से भी हटाना हो आप यह basic idea तो समझ गए होंगे कि आपने अपने pimples और scars कैसे हटाने हैं तो यही एक तरीका जिससे आप हटा सकते हैं easily ठीक है अब बढ़ते हैं कि मैंने यहां retouching कर दी अपनी image के अच्छे से बहुत अच्छे से आप देख सेकते हैं थोड़ा after and before अगर आपको दिखे ठीक है उसके बाद मैंने यहां add करा स ठीक है और just यहां पर उसी का glow create कर रखा है तो आपको confusion ना हो इसलिए मैं हर लेयर को आपको एक-एक करके समझाओं और ठीक है स्क्रीन बैटर लगा मुझे स्क्रीन बैटर लगने के बाद उसके बाद मैंने यहां apply करा है एक क्या कहते हैं orange color यहां से आप ले सकते हैं कोई भी orange color जो आपको पसंद आए ठीक है जैसे यह orange color ठीक है okay करना है आपने और यहां clip करना आपने और फिर alt दबागे clip हो जाएगा वो ठीक है और इसका blending mode आपने करना है color पे अब इस brush को बढ़ा कर लेना और जो भी आपने यहां color paint करा है वो आप देख सकते हैं कितनी easily वहां अराम से fit हो जाएगा ठीक है तो इसमें कोई problem नहीं है कि brush select करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कितना प्यारा glow set हो गया है महां पे ठीक है तो यही मैंने कर रहा है नीचे थोड़ा slightly dim glow है तो वह अपने according taste कि आपको क्या चीए ठीक है उसके बाद यहां tentacle same procedure से मैंने add करें screen blending mode ठीक है फिर उसके उपर उस color को blue से convert करने के लिए same color के लिए मैंने brush से वही technique use करी है जैसे मैंने इन पर use करी थी clip करके color blending mode और फिर यहां से brush से paint ठीक है उसके बाद यहां मैंने थोड़ा सा curve से इसके थोड़े tentacles gap कर दिये थे क्योंकि मुझे इतने जादा tentacles नहीं चाहिए थे अपनी image में ठीक है तो यहां मैंने थोड़े से tentacles gap कर दे हैं और curve से थोड़ा curve down आप देख सकते हैं यहां ठीक है तो यह इतना पार्ट आपको समझ में आ गया होगा अब उसके बाद मैंने यहां create करा है glow glow कैसे create करा है just exposure को lift up कर दिया और जहां-जहां मेरे को glow चीए था मैंने वहां-वां paint कर थोड़ा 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 जादा नहीं अभी ठीक है उसके बाद यह वाली चीज़े है अब यह है soft light blending mode और just brush कर रखा है मैंने और कुछ नहीं आप जहां भी brush करेंगे आपका color वहां-वां जाता रहेगा ठीक है आप देख सकते हैं आप उसके बाद यहां पर मैंने थोड़ा सा बिल्कुल low flow कर दिया one पर आ जाएं आप ठीक है और यहां dot dot click click ऐसे करके आपको यहां थोड़ा like अपने atmospheric type से आप create कर सकते हैं थोड़ा color की वहां से emission हो रहा है मैंने यह बस इतना ही कर रहा था और यह कोई इतना वह नहीं है और से soft light पर कर दे देखेगा आपको तो soft light से जड़ा सा थोड़ा सा subtle glow type सा वहां से create हो जाता है इसलिए just मैंने डाला है और फिर बागी यह jellyfish भी same है just मैंने इसके अंदर screen mode डाल रहा है और फिर same कर रहा है कि महां पे intensity बढ़ती जाए उसके बाद last जब आप glow create कर देंगे main main point जो है वो है यह से आपको color dodge mode में select करना है color dodge में करेंगे तो आप एकदम से देखते हैं वहां बिल्कुल glow create हो जाएगा और फिर उसको यहां पे आपने color से वो कर देना है तो आप देख सकते हैं यहां कितना प्यारा और पढ़िया glow create हुआ है at the end में color dodge की मदद से तो color dodge एक बहुती powerful tool है और कई लोग ही से underestimate करते हैं so मैंने use कर आजस्ट तो आप देख सकते हैं ग्लोग इतना प्यारा create हुआ है ठीक है उसके बाद यहां पर आता हूं मैं दूसरी लेयर पर और यहां कुछ नहीं कर रखा overlay से मैंने brush से थोड़े थोड़े जहां मेरे को लगता है कि हां यहां थोड़े सब लैक है तो मैं वाइट पेंट कर देता हूं जैसे यह आप देख सकते हैं तो like kind of retouching ही समझो आपी से थोड़ा सा like face glow करने के लिए होता है पॉप करने के brush बहुत चोटा कर लो आप और जश्ट अपना जो भी आपको लगता हूँ like यह है flow पूरा और यहां ऐसे आप पेंट कर सकते हैं तो दूर से देखेंगे तो आपको अलगी लगेगा so मैंने वहां थोड़ा precisely कर रखा है और टैबलेट से कर रखा है so ना फरक पड़ जाता है उसके बाद यहां पर आते हैं hairs का glow तो hairs का glow मेरे को बताना था मैं पहले यहां color कर रहा था औरेंज औरेंज कहा रहा हूं green ठीक है green color मैं कर रहा था सबसे पहले लेकिन फिर मुझे सही नहीं लगा green color तो मैंने green color हटा दिया अब green color को हटाए कैसे मैंने hue saturation क्लिप करा alt तब आके और फिर यहां जो भी color मुझे चाहिए आप वो डाल सकते है red, blue, green, pink, pink विंक जो भी आपको अच्छा लगता हूं तो इतना आपको समझ में होगा और फिर glow कैसे create दिया है यहां पर जो मस्त वाला glow आया है बालो में वह आया overlay की मदद से overlay में जाने का है और फिर यहां से brush लेना है अपने और जहां भी आपको glow चीए हो आप महां इससे draw कर सकते हैं और वहां की चीज़ वह पॉप हो आराम से ठीक है अब यहां वड़ते हैं दूसरे step की तरफ तो यहां मेरा logo मैंने add कर दिया था क्योंकि बाद में post processing में logo का color अलग सा दिखे तो अच्छा नहीं लगता और उसके बाद मैंने एक stamp layer बनाई है और यहां मैंने अपने LUT supply कर रखे हैं जो कैलन्स वाले हैं नीच आपको ग्रूप में भी मिल जाएंगे और वो कैलन्स नाम से ही है कैलन्स 2.xmp नाम से तो आप वहां से निकाल सकते हैं और एक बंदे का शायद comment भी आ रखा है कि preset नहीं मिल रहा है तो भाई मैं किसी को ऐसे टेलिग्राम के तरूप भी वह इंस्टाग्राम पे नहीं भेज बता रहूं हमेशा सो मैंने महां सब हर किसी के लिए इन वह convenience में देखके वहां पे टेलिग्राम में रख रखे हैं मैंने सारी चीजे अरेंज्ड वे में रखी थी मेरे को भी दो से तीन दिन लगे थे वहां पे चीजे लगाने में सो कि आपका इस रहे आप वहां से और एफेक्स से लाट्स मैंने कलर ग्रेड कर रखाया और जस्ट कॉंट्रास सी कलर ग्रेड है इस बार की आप यह टुटोरियल देखा है पूरा और इतना आपने समझा है सो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दो